हेलो दोस्तों, इस वीडियो में बात करेंगे बीज, कीटनाशक और खाद का लाइसेंस कैसे मिलता है, इसके बारे में इस वीडियो में बात करेंगे। जैसे इसका लाइसेंस के लिए आपको कौन कौन सा डॉक्यूमेंट ज़रूरत है, कौन सा क्वालिफिकेशन चाहिए इसका लाइसेंस के लिए और क्या क्या डॉक्यूमेंट्स चाहिए, लगभग सभी जानकारी इस वीडियो में बात करेंगे fertilizer, कीटनाशक और बीज का लाइसेंस के लिए। 2021 से पहले जो fertilizer, पेस्टिसाइड और बीज का जो लाइसेंस होता है वो ऑफलाइन में मिलता है, लेकिन उस टाइम में fertilizer, पेस्टिसाइड और कीटनाशक का लाइसेंस ऑनलाइन में होता है। और उसका ऑनलाइन में इसका लाइसेंस मिलने के लिए कौन कौन सा डॉक्यूमेंट ज़रूरत है, जैसे आपको मिनिमम बीएससी agriculture स्टूडेंट होना पड़ता है, बीएससी agriculture नहीं तो आपको बीएससी बोटानी ग्रेजुएशन होना पड़ता है, नहीं तो आपको बीएससी केमिस्ट्री वाला स्टूडेंट भी अप्लाई कर सकते हैं लाइसेंस के लिए, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। जो BSc agri, BSc chemistry, BSc botany student license के लिए अप्लाई कर सकते हैं। और अप्लाई करने के लिए कहाँ पर अप्लाई करना है, आपको जो नियरेस्ट जो ऐसे सुपरिटेंडेंट ऑफ agriculture ऑफिस है उसको जाके आप जान बात कर सकते हैं। इसके लिए कौन कौन सा डॉक्यूमेंट चाहिए आपको नियरेस्ट एस ऑफिस में। 2017 से पहले जैसे इसका लाइसेंस के लिए आपको इतना क्वालिफिकेशन ज़रूरत नहीं था, मिनिमम मेट्रिकुलेशन टेंथ पास होने से इसका लाइसेंस आसानी से मिल जाता है। लेकिन इस टाइम में जे, जैसे BSc agri, BSc botany, BSc chemistry जैसा क्वालिफिकेशन चाहिए उसको अप्लाई करने के लिए लाइसेंस मिल मिल सकता है। और जैसे उसको लाइसेंस मिलने के लिए और और भी डॉक्यूमेंट्स ज़रूरत है, जैसे O form principal certificate. O form और प्रिंसिपल सर्टिफिकेट कहाँ से मिलता है, अब इसका बारे में बात करें। जैसे ओ फॉर्म और प्रिंसिपल सर्टिफिकेट आपको जैसे आपका नियरेस्ट जो होलसेल शॉप है fertilizer और पेस्टिसाइड का, वहाँ जाके ले सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, उधर मिल सकता है ओ फॉर्म और प्रिंसिपल सर्टिफिकेट जो होता है। आपका जो डिग्री सर्टिफिकेट, डिग्री मार्कशीट होना ज़रूरत है, आपको पीआरटीसी भी होना ज़रूरत है, आधार कार्ड भी ज़रूरत है इसको लिए। और ऑनलाइन फॉर्म फिलअप करने के बाद आप आपका जो नियरेस्ट एस ऑफिस है, सुपरिटेंडेंट ऑफ agriculture ऑफिस, उसमें आप एक कॉपी जो होता है उसको कॉपी जमा करना पड़ता है। उसको कॉपी जमा करने के बाद उसका प्रोसेसिंग होगा। प्रोसेसिंग के बाद मिनिमम टू से थ्री महीने के बाद उसको आपको लाइसेंस मिल जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। बीज, खाद और पेस्टिसाइड का लाइसेंस मिलने से पहले आपको जो शॉप है, शॉप को विजिट करेगा, आपको जो नियरेस्ट फील्ड एग्री ऑफिसर है वो शॉप को, जो आपका शॉप है, शॉप विजिट करने के बाद ही आपको रिपोर्ट लेके जाता है। रिपोर्ट जो एस ऑफिस में जमा करने के बाद आपको जो प्रोसेसिंग लाइसेंस मिलने के लिए वो स्टार्टिंग होता है। प्रोसेसिंग के लिए आपको ऑनलाइन में फॉर्म जमा करना पड़ता है। ऑनलाइन के बाद आपको जो कॉपी है, एक कॉपी आपको एस ऑफिस में जमा करना पड़ता है। इसके बाद ही आपको लाइसेंस मिलता है। और लाइसेंस मिलने के लिए आपको जो पेस्टिसाइड का लाइसेंस है वो आपको two one thousand two fifty rupees pay करना पड़ता है दो साल के लिए। और जैसे fertilizer का लाइसेंस है, वो लाइसेंस के लिए आपको फ़ी जमा करना पड़ता है minimum one thousand five hundred rupees है, वो पाँच साल के लिए। पेस्टिसाइड का लाइसेंस दो साल का बाद फिर से रिन्यूअल करना पड़ता है। और जैसे आपको fertilizer का लाइसेंस पाँच साल का बाद फिर से रिन्यूअल करना पड़ता है। और रिन्यूअल करने का टाइम में भी आपको फ़ी जमा करना पड़ता है और उसका बाद ही आपको दोबारा रिन्यूअल होता है आपको जो fertilizer और पेस्टिसाइड का लाइसेंस। आपको fertilizer, पेस्टिसाइड और बीज का लाइसेंस मिलने के बाद आपको जो शॉप में स्टार्टिंग करने का, शॉप स्टार्ट करने के बाद आपको मंथली जो रिपोर्ट है, आपको सेल कितना गया था, कितना स्टॉक है आपको जो कीटनाशक fertilizer, उसको एक मंथली रिपोर्ट आपको नियरेस्ट एस ऑफिस में जमा करना पड़ता है। मंथली स्टॉक रिपोर्ट कार्ड जो होता है उसको फॉर्म मिलता है एस ऑफिस से लेके आप मंथली रिपोर्ट कार्ड जमा करना पड़ता है इसको। fertilizer, पेस्टिसाइड और seed का लाइसेंस पहला थोड़ा सा इजी था, लेकिन इस टाइम में इसका लाइसेंस के लिए थोड़ा सा दिक्कत आता है क्योंकि उसका क्वालिफिकेशन भी होना चाहिए, बहुत ज़्यादा ग्रेजुएशन भी होना पड़ता है। पहला तो इस इतना fertilizer, पेस्टिसाइड और बीज का लाइसेंस खोलने के लिए आपको रूल रेगुलेशन भी होता है। आपको जहाँ पर आपका शॉप है, आपका शॉप का साइड में कोई भी फूड का जो शॉप है उसका नहीं होना पड़ता है, क्योंकि फूड का शॉप उसका साथ नहीं होता है, इसलिए फूड का शॉप के पास आप नहीं स्टार्ट कर सकते आपका शॉप। बीज खाद और कीटनाशक का लाइसेंस के बारे में आपको कोई भी जानकारी चाहिए तो प्लीज़ कमेंट करके बताना, नहीं तो आपको ईमेल भी कर सकते हैं इसके बारे में कोई भी जानकारी चाहिए तो। वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करना।